अज आप लोगो मैं सीविल ड्रोइंग्स की बारे में बताऊंगा कुछ इंपोर्टेंट टिप्स दूँगा कि सीविल ड्रोइंग्स को आप कैसे पड़ सकते हैं इन सब चीजे को बारे में मैं बताऊंगा आप लोग वेंसे काफी लोग इस वीडियो का डिमांड भी कर रहे गते हैं कि वर्किंग ड्रोइंग्स और इस्ट्रक्टर ड्रोइंग्स की बारे में बताईए आज मैं आप लोगो इस वीडियो में एक गर का प्लान बताऊंगा इस घर का जो प्लॉट का साइज है वो है 16 फीट बाई 50 फीट का का पाफी छोटा प्लान लिया है जोटा प्ल को आप study करेंगे तो अगर आप अपको जॉब चाहिए तो यह ड्रोइंग को आप पढ़िए इस ड्रोइंग से आपको ड्रोइंग पढ़ना आ जाएगा और आप अपने नॉलेज को काफी इन्हांस कर सकते हैं तो प्लीज वीडियो इसकी मत करिए पूरा देखिए और मैं गात है एक होता है अपना आर्किटक्टर जरॉइंग जिसको वेकिंग को यह अपना लोराइग में बनता है अगर आप अपना घर बने लोता है आपके स्रड्रोण अवाह उसके सूब्सलो बनेगा फीड़ पहां पराएगा तो लड़ कहा पराएगा टॉड़ साइस देशा आपकी planning plan में आता है ठीक है देख रहें इसका अपना हो गया किसका ground floor का plan हो गया फिर यहाँ पर देखिए पना हो गया 1st floor का plan यहाँ पर हो गया आपका 2nd floor में पूरे ड्राइंग को आप पास करके भी रीट कर सकते हैं ठीक है या फिर यह मैं ड्रॉइंग आपको लोग को दे दूँगा तो वहां से डाउनलोड करके आप इस ड्रॉइंग को स्टडी कर सकते हैं फिर दूसरा अपना में प्लंबिंगोर सैटरी में क्या होता अगर आपके पास बातरूम है आपके घर में बातरूम हो गई होगा तो बातरूम तुको कहाँ पर लगेंगे, light कहाँ पर लगेगा, ठीक है, wall electrical, मतलब कौन से switch से, कौन सा light चालो होगा, किस height पर switch लगेंगे, यहाँ पर देखिए, इस वाले drawings में, sorry, इस वाले drawings में, यह देखिए, यहाँ पर है, कि कौन सा switch, किस height पर लगेगा, किते module का यहाँ पर box आएगा यह सब चीज हम decide करते हैं, कि मतलब कि light कहाँ पर आएगा, या पर यह जो plumbing और sanitary का आप जो drawing देख रहे थे, यह चीज हम कैसे decide करते हैं, यह सब चीज के बारे में drawing में आप लोग को बताना बताऊंगो अपने channel पर, तो उसके लिए मेरे channel को आप subscribe कर लिजिए, और notification bell icon को press क लिजिए, ताकि जब भी मैं इससे related video upload करूँ तो उसकी notification आपको मिल जाए, ठीक, इसके बाद होता है घर का elevation का detail, घर का designing होता है, उसमें कहाँ पर क्या चीज आ रहा है, कहाँ पर कितना offset है, उसका level कितना है, यह चीज आपको elevation detail में मिल जाएगा, ठीक, और फिर होता है brickwork, अब brickwork देखिए, अब जैसे आप इतना चोटा सेक्शन देखिए, यह वाला area में बात कर रहा हूँ, ठीक है, अब इसमें देखिए, इसमें यहाँ पर लिखा हुआ है, C2 column, C3 column, और C3 column, अब यहाँ पर देखिए, लिखा हुआ है 9 feet, मतलब कि इस column से, इस column के बीच में, यहाँ मतलब कि मेरे माउस को देखिएगा, यह outer size से, मतलब कि यहाँ से brickwork है, ठीक है, यह, यह brickwork की line है, तो इसमें brickwork आ रहे है, यहाँ पर brickwork नहीं देना है, तो इस drawing में आपको यह पता चलेएगा, आपको brickwork कहां पर देना है, और आपके door window कहां पर आ रहे हैं, और यह आप schedule देखिए, कि आपके door window किते type के हैं, D1, D2, D3, W1, V1, W हो गया अपना window, V हो गया अपना ventilator, और D हो गया door, इन सब के levels क्या है, size क्या है, quantity क्या है, और कहां पर क्या आएगा, जैसे यहाँ पर आप देखिए, D1 type का door आपका यहाँ पर आएगा, D2 door यहाँ पर आएग ठीक है, यह देखिए, इस तरह पूरी detail आपको यहाँ पर मिल जाएगे, किसमे, brick, masonary और door window schedule में, मतलब कि brick कहां कहां पर आएगे, door window कहां कहां पर आएगे, इस तरह फर्स फ्लोर का भी देखेंगे, तो फर्स फ्लोर के बारे में भी यहाँ पर detail है, यहाँ पर देखिए, अगर मैं बात करूँ किसी भी एक बड़े project से related, तो बड़े project भी same to same ऐसे ही होगे, ठीक है, थोड़ा बहुत में changes होगा, चीजों का होगा, और section अलग-अलग होगे, थोड़ी से detailing जादा होगी, लेकिन एप्रोक्स यही रहेगा, आप छोटे drawing को अगर पढ़ लेंगे तो आपके column कहां पर आएंगे, ठीक, फिर आजाएगा column का layout की column कहां पर कौन सा column आएगा, और कौन से column में कितने steel रहेंगे, ठीक है, जिससे C1 column आप देख रहे हैं, यह, C1 column में आपके 4 steel रहेंगे, कितने के 12 mm डाया के, और उनकी location कैसे रहेगी, यह आपको पता चल गया, C2 म कैसे fix करना है, links कैसे fix करना है, यह चीज आपको यहाँ पर मिल गया, आपको तीसरा column मिल गया, आपका कौन सा, 12 inch बाई 12 inch का, यह है, इसमें, देखे कितने बार है, 8 बार है, और इन सब की जो detail है, वो देखे यहाँ पर मिल जाएगा, column number, size, ठीक है, यह वाले में size आपको मि enforcement मिल जाएगा, कि कौन से column में किते बार आपको लगाने है, ठीक है, यहाँ पर आपको stirrups मिल जाएगा, कि stirrups की spacing क्या होगी, और किते mm के stirrups use करना है, stirrups add joint, joint पर stirrups की spacing क्या रहेगी, और number of column, size के column के कितने है, यहाँ पर आपको यह मिल जाएगा, ठीक है, यह एक मैं सब्सक्राइब बता दिया है, और उसमें बहुत सारे detailing होती है, अब ध्यान से जब इसको download करके पढ़ोगे ना, तब आपको समझ में आएगा, लेकिन पढ़ना जरूर है, ठीक है, उसके बात होता है footing का layout, कि footing में कौन सा footing आ रहा है, footing कि size क्या है, ठीक है, PCC का size क्या होगा footing की depth किती होगी, reinforcement किस type का है, ठीक है, यहाँ पर देखिए, schedule for strap beam, ठीक है, strap beam कहां पर आ रहा है, कि size का आ रहा है, तो आपको पूरी detail यहाँ पर मिल जाएगी, तीसरा आप देखेंगे, plinth beam का layout, plinth beam कौन से column से यहाँ पर देखिए, कि इस column से इस column तक beam दिया है, इस column से इस column तक beam नहीं दिया है, तो कहां पर कैसे beam देना है, यह आपको किसमें मिल जाएगा, plinth beam के layout के drawing मिल जाएगा, दूसरे drawing की बात कहों तो अब slab कहां पर काउं सा slab आ रहा है, slab के reinforcement क्या है, slab की thickness क्या रहेगी, वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है, उसी तरफ फिर जाएगा क्या, अब हम चले जाते हैं, ground floor के beam पर, तो ground floor का beam दूसी तरह की beam की size क्या है, ठीक है, beam के top में क्या स्टील आएगा, bottom में क्या आएगा, top extra में क्या आएगा, bottom extra में क्या आएगा, और उसकी rings की spacing कैसी रहेगी, यह आपको यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है, अब इ ठीकनेस यहाँ पर मिल गया, कौन सा slab संकेन है, कौन सा regular slab है, वह आपको पता चल जाएगा, अपने shorter span में कौन सा बार आएगा, कित्ती की spacing सा आएगा, longer में कौन सा बार आएगा, कित्ती की spacing, और अगर extra है, तो extra कितना आएगा, इस चीश के बारे में आपको यहाँ पर detail मिल इतना ही मैं आपको बताऊंगा, कि structure drawing क्या होता है, और working drawing क्या होता है, दोनों में क्या difference है, और दोनों को पढ़ने का तरीका, अभी तुम आने बहुत basic बताया है, detail video है मेरे चैनल पर, आप playlist में जाके देख सकते हैं, ठीक है, और यह आप पूरी drawings, आप मेरे website पर जाके डा में भी देख सकते हैं, और यह screen को पर भी flash कर रहा हूं है, www.tutorialtipscivil.com, यहाँ पर जाकर आप यह drawing डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, और एक चीज़ और मैं बोलूँगा, कि अभी lockdown का time चल रहा है, ठीक है, आप घर से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, तभी Instagram, Facebook, यह सब थो बड़ा सा अपने knowledge को enhance करने में लगाईए, मेरो website पर जाएए, थोड़ा सा time spend करिए वहाँ पर, जादा नहीं बोलूँगा, स्री 5 minute time spend करो, 5 minute में आपको खुद interest आने लग जाएगा, website पर जो information है, काफी informative information है, वहाँ पर जाएए, BBS के बारे में देखिए, cutting length के बारे में civil drawings के बारे मिलेंगे, civil topics को देखिए, ठीके, और भी आपको बहुत सारी चीज़ वहाँ पर मिल जाएगी, आप सिर्फ वहाँ पर 5-10 minute अपना time spend करिए, और अपने knowledge को enhance करिए, क्यों कि बहुत सारी information है, और बहुत सारी information डेली में अपडेट भी करता रहता हूं, तो आज की इस वीडियो में बस हिता ही, I hope आप लोग इस वीडियो अच्छा लगाओ, इस वीडियो से कुछ नो को सीखने को मिलाओ, अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगाओ तो प्लीज लाइक जबर करिए इस वीडियो को अपने दोसर शाहां शेयर करिए, अगर आपने अभी अभी आप से बात कर रहा था कि मैं ड्रोइंग कैसे बनाते हैं, कैसे डिसाइट करते हैं, यह चीज के बारे में, मैं आपको अपने आने वले वीडियो में बताऊंगा तो उसके लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए, और नौटिफिक्ष्न बेल आइकन को प् कर दो चूचिंग